इलेक्शंस के बाद रिज़ल्ट आने में देरी क्यों हो रही है और किस वजह से उसको देर किया जा रहा है रिज़ल्ट, क्योंकि अभी तक पूरी तरह से I think announce नहीं किए गए हैं और कोई ऐसी Video आई नहीं है, लेकिन हाँ स्लो प्रोसेस कर दिया है। तो हम देखेंगे video Imran Khan still ahead even after massive rigging against PTI. तो इतना कुछ होने के बाद भी और हेर फेर करने के बाद भी पीटीआई के आगे चल रहा है। सच में ये Video हम देखने वाले हैं। Let's go.
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान और दुनिया भर में देखने और सुनने वालों को अब्दुल कादिर का सलाम। पाकिस्तान में पिछले सत्रह घंटे से दो सुनामी हिट कर चुके हैं। पहला अवामी सुनामी था जिन्होंने एक रेफरेंडम सुनाया और अक्रॉस the country उस सुनामी ने हिट किया जिसके नताइज कल पूरी रात टेलीविज़न स्क्रीन्स के ऊपर चलते रहे।
बहुत ज़बरदस्त वोट दिए
ये टेलीविज़न चैनल्स वाले या हम जैसे रिपोर्टर्स जो हैं, ये नताइज कोई ऐसे हवा में नहीं अपने टीवी चैनल तक पहुंचा रहे होते कि तुक्के से पहुंचा दो।
एक सौ पच्चीस।
ये फॉर्म 45 देखकर या पोलिंग स्टेशन से रिजल्ट कंपाइल करके हम अपने टीवी चैनल्स को बताते हैं, जहां पर बैठी हुई टीमें एक एक रिजल्ट को नोट करके उनका टोटल काउंट जो है वो आप तक पहुंचा रही होती है। इसलिए ऐसा हो नहीं सकता कि बगैर प्रूफ के टीवी चैनल ये सारे इंतखाबी नताइज को नशर करें। लेकिन जो दूसरा सुनामी चल रहा है वो है धांधली का सुनामी, और इस वक्त जिस भोंडे अंदाज से ये रिगिंग की जा रही है और जिस अंदाज से उसको अनाउंस किया जा रहा है और जितना ताखीर के साथ कर दिया गया, इस इलेक्शन की क्या क्रेडिबिलिटी रहेगी।
हम्म धांधली चल रही भाई।
इस वक्त अवामी रेफरेंडम अपना फैसला सुना चुका है और इतनी कोशिशों के बावजूद भी, इतना सब होने के बावजूद स्टिल इंडिपेंडेंट कैंडिडेट सबसे आगे हैं। और जो दावा कर रहे थे कि हम हुकूमत बनाने जा रहे हैं या पता नहीं क्या किस किस्म के दावे कर दिए थे, या पूरे निज़ाम को ये बताया जा रहा था कि जनाब हम आ रहे हैं, हम आ रहे हैं, वो अभी भी तीसरे नंबर पर है। <laughs> ये इंतखाबी नताइज कौमी असम्बली के अब तक जारी हो रहे हैं। मैं आगे चल के उनका आपको ब्रेकडाउन भी दूंगा। लेकिन जिसकी दो दिन पहले अखबारों में हेडलाइन लग रही थी कि वज़ीर आज़म नवाज़ शरीफ अवाम का फ़ैसला, या जिसके बारे में ये इश्तिहारात दिए जा रहे थे कि पाकिस्तान को नवाज़ दो, जिस शख्स को पाकिस्तान पे नवाजने की कोशिश हो रही थी उसके दो हलकों के इंतखाबी नताइज अगर आप देखें तो एक हलके से वो तीस हज़ार वोटों से शिकस्त खा चुके हैं इलेक्शन कमीशन के ऑफिशियल रिजल्ट के मुताबिक, और दूसरे से जहां से उनकी कामयाबी का नोटिफिकेशन जारी किया गया, यास्मीन राशिद उनको एक्चुअल में हरा चुकी हैं, लेकिन स्टिल उनको किसी ना किसी तरह से जो फॉर्म फोर्टी फाइव या फोर्टी सेवन वॉट जो भी है उसमें अगर आप गलतियाँ देखें तो जो टोटल वोटों की तादाद है वो कम है और दुरुस्त करार पाए जाने वाले वोटों की तादाद ज़्यादा है।
लो
और उसमें जो आज़ाद उम्मीदवारान हैं उनकी फहरिस्त में अगर आप देखें तो आज़ाद उम्मीदवारान को एक एक वोट भी नहीं मिला। मतलब जिन्होंने कागजात जमा कराए, क्या उनकी फैमिली ने, क्या उनको उन्होंने खुद भी अपने आप को वोट नहीं दिया?
ये तो बहुत गलत है भाई, कितनी गलत
क्या जमात इस्लामी को एक भी वोट ना मिला होगा इतने बड़े हलके में?
खुल के धांधली करी है।
क्या एक भी जमात इस्लामी का वोट नहीं होगा? तो ये क्या मजाक करके आपने नताइज जारी की है? और नवाज शरीफ साहब मानसेहरा में जिस शख्स से हारे हैं वो इमरान खान की फर्स्ट ईयर का लीडर भी नहीं है।
आज़म सवाती ने वहाँ से इलेक्शन लड़ना था लेकिन उसे नहीं लड़ने दिया गया। तो आखिरी टाइम पे ये मुतबादिल कैंडिडेट के तौर पर वो शहज़ादा, पता नहीं उनका क्या मुश्किल सा नाम है, वो आए वहाँ पर इलेक्शन लड़ने के लिए और उन्होंने भी नवाज शरीफ को तीस हज़ार वोटों की लीड से हरा दिया।
हम्म।
अच्छा, जो सबसे बड़ा मजाक इस पूरे इलेक्शन के नताइज के सिलसिले में देखने में आया है वो है जनाब औन चौधरी साहब, जिस तरह से उनको कामयाब करार दिया गया वर्सेस सलमान अकरम राजा।
तीस हज़ार।
औन चौधरी को पौने दो लाख वोट पड़ सकते हैं? ऐसी कौन सी उनकी अवामी खिदमत है जिसके सिले में ये पौने दो लाख वोट पड़ा? और सलमान अकरम राजा जैसा नफीस आदमी, वो अगर पीटीआई में ना भी हो या इमरान खान को सपोर्ट ना भी कर रहे हों, तो मैं उनका तो बहुत पहले से मोतरफ हूँ कि वो एक ऐसी शख्सियत है या उनकी जो कैंपेन थी वो इतनी पावरफुल थी। आपको क्या लगता है कि ये लाखों लोग जो लाइनों में खड़े थे ये सिर्फ इसलिए खड़े थे कि औन चौधरी को वोट दे सके कि उन्होंने इद्दत के केस में इमरान खान के ख़िलाफ़ वोट दे दिया? इसी नफ़रत में तो लोग वोट डालने के लिए निकले थे, इसी नफ़रत से ये जो आखिरी टाइम पे जो डिसीजन अनाउंस करवाए गए, इसीलिए तो लोग इतनी बड़ी तादाद में निकले।
हम्म। कि दिखाना है
बट आपने जनाब वो करवा दिया कि उनको पौने दो लाख वोट मिल गए।
कि हेर फेर ज़्यादा ना हो।
इस तरह अगर आप समझते हैं कि कोई इलेक्शन को तस्लीम करेगा तो ये तो बिल्कुल नहीं होगा। अगर इस मौके पर, ये बहुत ही ज़बरदस्त मौका था, मैं तो इसको एज एन अपॉर्चुनिटी समझता था कि इस मौके पर अभी भी है, अभी भी वक्त नहीं गया कि इस मौके को फ़ायदा उठाएं और एक हीलिंग टच दें इस नेशन को। आपको बार बार पता चल रहा है कि अवाम किस साइड पे खड़े हैं, आपको बार बार पता चल रहा है कि अवाम का क्या फ़ैसला है।
फिर भी पब्लिक की नहीं सुन रहे हो यार, तो बे, बेकार हो तुम।
अभी मैं देख रहा था जो नवाज शरीफ साहब के हामी लोग हैं, हामियों की बात कर रहा हूँ मैं, कोई इधर उधर की बात नहीं कर रहा, वो भी ये कह रहे हैं कि नवाज शरीफ साहब को ग्रेसफुली तस्लीम कर लेना चाहिए कि ये एक बिगेस्ट अपसेट हुआ है पाकिस्तान की सियासी तारीख में, किसी सियासी जमात के लिए सबसे बड़ा सेटबैक था, उनकी अपनी जमात के लोग कह रहे हैं।
और पब्लिक ने चुना है।
मुशाहिद हुसैन सैयद की अगर आप ट्वीट पढ़ें तो उन्होंने कहा कि हमें ग्रेसफुली इसको एक्सेप्ट करना चाहिए कि ये मुल्की तारीख की सबसे बड़ी शिकस्त थी और सबको वापस बैठ के ये सोचना चाहिए कि पाकिस्तान की आवाम क्या सोच रही है और किसके साथ खड़ी है।
करना चाहिए भाई, दे दो, देश का भला होगा तुम्हारे।
मैंने अब तक तीन इलेक्शंस को बहुत करीब से देखा, 2013, 2018 और फिर अब ये 2024 के इलेक्शन, और इसके बीच में जो ज़िमनी इंतखाबात रहे उन पे उन पे भी कवरेज में ड्यूटियाँ रहीं। लेकिन अगर एक बार किसी हलके में लीड जो है वो तीन चार हज़ार वोटों की आ जाए तो वो फिर पकड़ाई में नहीं आती, वो फिर नहीं कवर होती। तीन चार हज़ार की लीड बहुत ज़्यादा होती है, वो ट्रेंड एक पता चल जाता है कि अवाम का मूड क्या था, वो पल्स पता चल जाती है, वो नहीं रुकता, वो फिर उसी तरह से पूरे हलके में चलता है। और एट the end result भी तकरीबन ऐसे आता है, पाँच से छः सात हज़ार तक के वोटों का डिफरेंस रहता है। लेकिन यहाँ पर जो पचास पचास हज़ार वोटों की लीड से जीत रहे थे उनको तीस तीस पंद्रह पंद्रह बीस बीस हज़ार वोटों के मार्जिन से हरा दिया गया आखिरी मोमेंट पे।
बहुत वोट की लीड हुई है
ये सब कुछ कैसे और क्यों हो रहा है?
या कोई टक्कर ही नहीं है भाई, कोई टक्कर नहीं है, मान लो
अभी तो इमरान खान की मेन टीम भी मैदान में नहीं थी। आप यूं समझ लें कि पीपल्स पार्टी हो, पीएमएल एन हो, इनके पास किस कदर हुकूमती सपोर्ट हासिल थी। ये निगरान हुकूमतों की सपोर्ट, फिर सिस्टम की सपोर्ट, इलेक्शन कमीशन की तरफ से, अदालती मामलात की तरफ से और बहुत कुछ, हर जगह से सपोर्ट मिल रही थी।
सब कुछ इनका।
बट इमरान खान के जितने भी लोग थे उनको कोई सपोर्ट नहीं थी, हर जगह पे उनको रेजिस्टेंस का सामना करना पड़ रहा था, हर जगह पे। बट स्टिल उन्होंने फाइट बैक किया, अवाम ने उनका साथ दिया और ये नताइज जो रात टीवी चैनल्स पर चलते रहे वही ओरिजिनल नताइज हैं। फॉर्म 45 लोगों के पास मौजूद है, तो फॉर्म 45 जब लोगों के पास मौजूद है तो फिर कैसे इलेक्शन कमीशन ये नताइज बदल सकता है कि बस एक बार नताइज आ जाएं फिर किसी को भी प्राइम मिनिस्टर बनवा दें और फिर ये मामला ट्रिब्यूनल्स में चलते रहें, दो दो साल पाँच पाँच साल तक चलते रहें। इस तरह से नहीं होना। मेरा ख्याल है अभी और फाइट बैक पीटीआई को करनी पड़ेगी और बहुत रेजिस्टेंस दिखानी पड़ेगी, क्योंकि ये मामला खाली सिर्फ एक जमात का नहीं है कि पीटीआई के साथ हुआ तो चलो कोई नहीं, ये बहसीत नेशन हमारा मुतालबा है, बहसीत कौम हम ये चाहते हैं कि जो मैंडेट लोगों ने दिया है, जिस पार्टी को दिया है, उसको रूल करने दें, उसको आने दें।
उसको आना चाहिए भाई।
ये जितने भी नाकद हैं पीटीआई के या जो सहाफ़ियों में से अगर आप देख लें, वो सब के सब ये तस्लीम कर रहे हैं कि पीटीआई जीत चुकी है। जिन लोगों को आप मुसल्लत कर रहे हैं इस मुल्क की बागडोर संभालने के लिए, जिन लोगों को इख्तियारात दे रहे हैं, उनकी क्या क्रेडिबिलिटी है? उनके ऊपर अवाम का एतमाद ही नहीं है, उनको अवामी मैंडेट ही नहीं मिला, उनकी कोई मॉरल इखलाकी उनके पास अथॉरिटी नहीं है। ये हुकूमतें, ये सारा कुछ खाली इसी से नहीं चलता कि बस आपका आपके पास एक नोटिफिकेशन है, आपकी मॉरल इखलाकी सपोर्ट भी होनी चाहिए ग्राउंड बेस, वो नहीं है।
पब्लिक चाहती है हटाओ उसको, जिसको चलाना है देश उसको दो।
तो ज़ोर ज़बरदस्ती से क्या आप सबको इसी तरह से हाँकना है कि जनाब ये सब भेड़ बकरियां, तो जो नोटिफिकेशन हम जारी कर देंगे बस वो सब मान के बैठ जाएंगे, तो इस तरह से तो नहीं चलेगा। और अब ज़रा सी बात करनी है इलेक्शन कमीशन के उस सिस्टम के हवाले से जिस पर करोड़ों रुपया इस पाकिस्तान का खर्च हुआ और हमें यह बताया गया कि ये ऑफलाइन एप्लीकेशन है, इंटरनेट के बगैर भी काम करेगी। जब आपको पता था कि इंटरनेट की बंदिश की वजह से ये मसाइल होंगे या हो सकते हैं, तो क्यों आपने इंटरनेट खुलवाने का ऑर्डर जारी नहीं किया? ठीक है, हुकूमत ने बंद कर दिया इंटरनेट, लेकिन आपके पास सारी अथॉरिटी थी इलेक्शन कमीशन के पास, चीफ इलेक्शन कमिश्नर के पास, इनके पांच मेंबरान के पास, कि ये ऑर्डर करते, पूरी हुकूमतें इनके मातहत थी, ये ऑर्डर करते इंटरनेट की बंदिश ख़त्म हो सकती थी। और अगर मान भी लें कि पोलिंग पर ख़तरात थे कुछ दहशतगर्दी के, इसलिए बंद कर दी गई ये सर्विस, तो पाँच बजे पोलिंग ख़त्म हो गई थी। पाँच बजे से लेके अगले सुबह पाँच बजे तक या चार बजे तक ये क्यों सर्विस बंद रही?
हम्म
ये बारह घंटे तक सर्विस बंद करके क्या किया? आप चाहते आप ऑर्डर कर सकते थे, आपको पता था कि इंतखाबी नताइज में ताख़ीर हो रही है, दस बजे नताइज आ जाते।
कुछ तो किया है भाई,
जब ताख़ीर हो रही थी तो उस टाइम ऑर्डर क्यों जारी नहीं किया इलेक्शन कमीशन ने कि इंटरनेट की सर्विस बहाल कराई जाए? और अगर आपकी ऑफलाइन एप्लीकेशन जिसके ऊपर आपने करोड़ों रुपया खर्च करके ये तशहीर की कि जनाब ये ऑफलाइन भी चलेगी, वो क्यों नहीं चली? इसका कोई जवाब है किसी के पास? और इस वक्त के इंतखाबी नताइज का जो ब्रेकडाउन है वो मैं जल्दी से आपके सामने रख देता हूँ। इस वक्त तक दोपहर ढाई बजे तक कौमी असम्बली के 107 हलकों का नतीजा जो इलेक्शन कमीशन ने बनाया है, तैयार किया है, उसके मुताबिक आज़ाद उम्मीदवार बयालीस नशिस्तों पर आगे हैं।
बनाया है। <laughs>
अब मुस्लिम लीग नून जो है वो आहिस्ता आहिस्ता आगे की तरफ पुश हो रही है, ज़्यादा सीटें ले रही है, तो वो चौंतीस नशिस्तों के साथ दूसरे नंबर पर और पीपल्स पार्टी सत्ताईस नशिस्तों के साथ तीसरे नंबर पर आ गई है।
हम्म बढ़ाया जा रहा है।
बी एन पी का एक उम्मीदवार कामयाब हुआ, काफ लीग का एक, एम क्यू एम का भी उम्मीदवार एक कामयाब हो चुका है और जे यू आई का भी एक उम्मीदवार कामयाब करार दिया गया है अब तक के नताइज के मुताबिक। तो यूँ समझ लीजिए कि P D M two point O जो है वो अपलोड होने जा रही है, सिस्टम तैयार हो रहा है उसके लिए। और आप देखिएगा कि आपके वोट अगर ना बचे या उसके ऊपर कामयाबी से ये सारा कुछ किया गया जो इस वक्त हो रहा है, तो फिर अगले पाँच साल भी वही टू पॉइंट ओ पी डी एम जो है वो आपको देखने को मिलेगी। इस वक्त जो कुछ भी किया जा रहा है ये सब फ़ायदा उठाया जा रहा है इस चीज़ का कि इमरान खान इस वक्त जेल में है।
देखने को मिलेगी और ये उतना
अगर वो जेल से बाहर होते तो जितनी आसानी से ये सारा कुछ हो रहा है ये इतनी आसानी से नहीं हो सकता था और वो यकीनन रेजिस्ट करते।
हम्म नहीं हो सकता था।
कौम को भी इंतज़ार है कि इमरान खान की तरफ से कोई पॉलिसी गाइडलाइन आए, क्योंकि जो इस वक्त चेयरमैन पीटीआई है वो अपने हलके में अपने वोट बैंक को महफूज करने में मसरूफ़ है। ऑब्वियसली उनकी भी मसरूफियत है, लेकिन जो एक ऊपर से नीचे की लेवल तक जो मैसेज कन्वे होता है वो शायद नहीं हो पा रहा। अगर इमरान खान बाहर होते यकीनन अब तक विक्ट्री स्पीच भी अनाउंस हो चुकी होती। 2018 के इंतखाबात में इससे भी कम सीटों के साथ उन्होंने अपनी विक्ट्री स्पीच कर दी थी जो उन्होंने बनी गाला से कर बैठ के की थी, और लेकिन उस वक्त ये हालात नहीं थे।
हम्म सब कुछ लेट हो रहा है।
अभी अगर हालात नॉर्मल होते तो इस टाइम तक इमरान खान शायद प्राइम मिनिस्टर के लिए नामजद भी हो चुके होते। एनीवेज, अल्लाह पाकिस्तान के हालात पर रहम करे।
वाह,
आप अपनी रेजिस्टेंस जारी रखिए। अभी तक के लिए इतना ही। अपना बहुत सा ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़।
बहुत ही ख़तरनाक खेल खेला जा रहा है भाई। तो यहाँ पर ऐसा सीन है कि इतनी वोट तक ले जाओ, चाहे हारें पी पीटीआई को जीत मिल ही जाएगी, लेकिन उस लेवल की जीत देंगे कि हम थोड़े वोटों से हारे हैं। ऐसा कुछ प्लानिंग चल रही होगी, थोड़े वोटों से हारे हैं और दो तीन गवर्नमेंट जो है वो मिलकर, दो गवर्नमेंट मिलकर, जैसे ये बता रहे हैं पीडीएम टू पॉइंट ओ जो है वो लागू होने वाली है। तो ऐसा कुछ दो तीन दो गवर्नमेंट जो मिलकर वो सीट पर बैठ सकती हैं कि हम बैठ रहे हैं, मतलब एक दूसरे को सपोर्ट देकर, ऐसा हो सकता है, तो पीटीआई नहीं आएगी। और अगर बहुत बड़ा गैप होता शो करते ही, अगर एक्चुअल रिजल्ट्स जो आने चाहिए थे, पब्लिक ने वोट दिया है, वो अगर लागू होते तो पीटीआई पीटीआई आती सीट बैठ सीट पर बैठने के लिए और इमरान खान जीत चुके होते। मतलब जीत तो अभी भी गए हैं, लेकिन इमरान खान को फिर कोई भी नहीं हरा सकता था। और अब तक आप देखें तो बहुत बड़ी बात है, ये बहुत ही तगड़ी बात है कि इतना हेर फेर करने के बाद, इतनी रिगिंग वगैरह ये जो दिखा रहे हैं, आ, वो सब कुछ होने के बाद भी पीटीआई जो कैंडिडेट्स हैं और पीटीआई जो है वो अभी भी आगे चल रही है भाई। कितनी हैरानी की बात है, तुम पूरी एड़ी चोटी का ज़ोर लगाकर तुम्हारा सब कुछ गवर्नमेंट और ये जो अदालत वगैरह फ़ैसले और इलेक्शन कमीशन से मीटिंगें और ये जो धांधलेबाजियाँ हैं जो दिखाई दे रही हैं पब्लिक को, फॉर्म में गलतियाँ, आपके जो कैलकुलेशन है उसमें गलतियाँ, पब्लिक को सब कुछ दिखाई दे रहा है, उसके बाद भी पीटीआई आगे है, एकदम से तुम उसको हरा नहीं पा रहे हो। किस लिए? क्योंकि वो आगे बहुत ज़्यादा है, आगे बहुत ज़्यादा गैप से उसने जो है वो जीत हासिल करी है भाई। तो बहुत तगड़ा रिस्पांस मिला है पब्लिक की तरफ से इमरान खान को, इमरान खान की पार्टी को। तो भाई उसको हराना मुश्किल है, वो जेल में है तो इतना मुश्किल है, वो बाहर होता तो सोचो क्या होता, क्या होता भाई, क्या होता, लाल पीले हो गए होते और गीले भी हो गए होते <laughs> कुछ लोग। तो कमेंट सेक्शन में बताओ क्या कहते हो, क्या फाइनल रिजल्ट्स आने तक आपको लगता है कि पीटीआई आगे रहेगा या नहीं? आगे तो वो है और रहा, रहा है एक्चुअली, लेकिन ये क्या कर सकते हैं इससे भी ज़्यादा गंदा काम। मुझे लगता है कि यार अब तो दे दो, पब्लिक जो चाहती है पब्लिक को खुश रहने दो और देश को उस लाइन पर जाने दो जहाँ पर वो पब्लिक चाहती है भाई। पब्लिक एक्चुअली जिसको बिठाना चाहती है उसको बैठने दो भाई सीट पर और चलाने दो, देश को चलाने दो, वरना तुम्हारा देश इतना डूबा हुआ है और ज़्यादा डूब ही जाएगा भाई। ना एक डायलॉग था कि हार कर जीतने वाले को बाजीगर कहते हैं, तो इज़्ज़त के साथ अगर तुम कबूल कर लो तो तुम्हें पब्लिक इज़्ज़त भी देगी।